तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Mini Attempt e-Classes channel पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको रेगुलर क्लासेस बायोलॉजी से रिलेटेड, एनाटॉमी फिजियोलॉजी से रिलेटेड प्रोवाइड कर रहा हूं, जो कि NEET अपीयरेंस के लिए, nursing अपीयरेंस के लिए और medical अपीयरेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। जो स्टूडेंट nursing कर रहे हैं, medical की तैयारी कर रहे हैं या medical में पढ़ रहे हैं, उन सभी के लिए हमारे सभी लेक्चर्स, मेरे सभी लेक्चर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो उसी सीरीज़ में आज मैं आपको एक नए टॉपिक के साथ में, एक नई ऊर्जा के साथ में, एक नए जोश के साथ में आपके सामने आया हूं। तो क्लास को शुरू करने से पहले हम एक पॉजिटिव थॉट के साथ में आज की क्लास शुरू करेंगे। तो वो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। अगर हम ठान ही लें तो कुछ भी असंभव नहीं है। याद रखिएगा, अगर हमने किसी भी कार्य को करने के लिए ठान लिया तो वो असंभव नहीं है, किसी भी स्थिति में वो असंभव नहीं है। होता क्या है कि स्टूडेंट्स पहले से ही डर जाते हैं, सोच लेते हैं कि हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे, हम एग्जाम में बैठ ही नहीं पाएंगे, हम एग्जाम क्रैक ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर किसी स्टूडेंट ने ठान लिया कि नहीं, मुझे क्रैक करना है, मुझे एग्जाम देना है, मुझे उसमें सेलेक्ट होना है, गवर्नमेंट जॉब लेनी है, तो वो 100% एक ना एक दिन सेलेक्ट हो जाएगा, एक ना एक दिन उसे सफलता जरूर मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। आज हम पढ़ने वाले हैं Blood circulation के बारे में। आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? Blood circulation के बारे में। और Blood circulation होता क्या है ये हम जानेंगे, किस किस तरह से Blood circulation हमारी body में होता है, किन किन प्रकार से होता है, ये सारी स्टडी आज हम करेंगे। Blood circulation से पहले मैं आपको बता दूं, इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Blood circulation cardiovascular system का एक टॉपिक है। Cardiovascular system मीन्स ऐसा सिस्टम जिसमें हम कार्डियक मीन्स heart, vascular माने ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ते हैं। इससे प्रीवियस क्लासेस में मैं आपको ब्लड वेसल्स, heart के बारे में पूरी क्लासेस करा चुका हूं, तो आपने अभी तक नहीं देखे तो उसे जाकर के देखिए। आज हम पढ़ेंगे Blood circulation के बारे में। तो Blood circulation होता क्या है? तो Blood circulation क्या है? By the blood circulation nutrients, respiratory gases and other essential products are transport through the body by blood vessels. जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारे शरीर में ब्लड वेसल्स होती हैं तीन, आर्टरी, वेन और कैपिलरीज। तो ब्लड वेसल्स के द्वारा blood को अपने अंदर से गुजरने देना, बहने देना ही क्या कहलाता है? Blood circulation. Blood का हमारे पूरे शरीर में, शरीर के अंगों तक पहुंचना, ये कहलाता है Blood circulation. और इसको आसान भाषा में हम कह सकते हैं, पूरे शरीर से deoxygenated blood को इकट्ठा करके heart में देना और heart से वापस body में ऑक्सीजनेट होकर के पहुंच जाना Blood circulation कहलाता है। ठीक है, क्योंकि blood के द्वारा हमारे शरीर में सभी न्यूट्रिएंट्स, सभी रेस्पिरेटरी गैसेस और एसेंशियल प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है कि Blood circulation से न्यूट्रिएंट्स, रेस्पिरेटरी गैसेस और एसेंशियल प्रोडक्ट हमारी body में ट्रांसमिट होते हैं, ट्रांसपोर्ट होते हैं। याद रहेगा। तो Blood circulation क्या है? ऐसा एक सिस्टम, एक ऐसा तंत्र जिसके द्वारा हमारे पूरे शरीर में blood को फैलाया जाता है, blood को पहुंचाया जा सक जाता है, जिससे blood पूरी रिक्वायरमेंट हमारी body की हर सेल की रिक्वायरमेंट, चाहे oxygen की हो चाहे रेस्पिरेटरी गैसेस की हो, उसको पूरा कर सके। ठीक है, तो चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ Blood circulation के बारे में कि टाइप ऑफ circulation कितने होते हैं और क्या होते हैं। तो टाइप्स ऑफ circulation दो तरह से इसको डिवाइड किया गया है। पहला होता है Systemic circulation, याद करिए Systemic circulation, और दूसरा है pulmonary circulation, pulmonary circulation. ठीक है, तो एक एक करके अब इन पे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Systemic circulation की। तो आप एक तरफ डायग्राम देख रहे होंगे और एक तरफ Systemic circulation के बारे में मैंने आपको लिखाया है। तो Systemic circulation क्या है? एक ऐसा circulation जिसमें पूरी body से deoxygenated blood इकट्ठा होता है और heart तक पहुंचता है। कहां तक पहुंचता है? heart तक। और फिर heart उसे पंप कर देता है पूरी body में फिर से oxygenated blood को। याद रखना, आने वाला जो blood है वो तो होता है डीऑक्सीजनेटेड, लेकिन heart जो फेंकता है, जो ले जाता है या छोड़ता है, वो blood होता है oxygenated. याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अगली लाइन आपके सामने लिखी हुई है, it transport oxygenated blood away from the heart. इस लाइन का मतलब है कि हमेशा Systemic circulation में heart जब भी पंप करेगा तो oxygenated blood हमारी body से body की तरफ आएगा, heart से निकलेगा, body की तरफ आएगा। याद रहेगा। ठीक है, आप साइड में डायग्राम देख सकते हैं, मैंने इस डायग्राम के थ्रू आपको सारी चीज़ें दिखाई हैं, किस तरीके से heart अटैच है, heart से ब्लड वेसल्स अटैच हैं, किस तरीके से body से बार बार में blood आता रहता है और body में ही जाता रहता है। ठीक है, फ्लो चार्ट की मदद से, जो आपको मेरे चारों तरफ दिखाई दे रहा होगा, फ्लो चार्ट की मदद से हम पढ़ेंगे Systemic circulation को, समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले body से deoxygenated blood, जो नीले कलर से मैंने ब्लू कलर से जो एरो दिखाए हैं वो शो कराया है मैंने आपको deoxygenated blood. तो body से सबसे पहले deoxygenated blood inferior and superior vena cava, यहाँ पे लिखा हुआ है ना आईवीसी एंड एसवीसी, जिसका मतलब होता है inferior vena cava and superior vena cava. तो इंफीरियर और सुपीरियर वीना कावा दोनों ही लार्जेस्ट वेन्स हैं, उन वेन्स से पूरी बॉडी से ब्लड को इकट्ठा करके लाया जाता है deoxygenated ब्लड को। याद रखना, deoxygenated ब्लड को। फिर वह ब्लड राइट एट्रियम में जाता है। deoxygenated ब्लड को कहाँ छोड़ दिया जाता है? राइट एट्रियम ऑफ हार्ट में। हार्ट की वीडियो हम बना चुके हैं पहले ही, सारे चैम्बर्स मैंने आपको क्लियर कर दिए थे। तो राइट एट्रियम राइट साइड में ऊपर की तरफ पाए जाने वाला चैम्बर है हार्ट का। तो इंफीरियर सुपीरियर वीना कावा उसे ड्रेन कहाँ करती है? राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम के बाद में ब्लड जाता है डायरेक्टली राइट वेंट्रिकल में। तो वहां राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वाल्व पाया जाता है, उसे हम ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्राइकस्पिड वाल्व। याद रखिएगा, राइट साइड में होता है। फिर राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है पल्मोनरी ट्रंक में, और पल्मोनरी ट्रंक से जाता है लंग्स में। कहां जाता है? लंग्स में जाता है। तो यहां तक का जो सर्कुलेशन था वो था deoxygenated ब्लड का। यहां तक कैसा ब्लड रहा? डीऑक्सीजनेटेड। क्योंकि लंग्स के अंदर हम जब सांस लेते हैं तो हवा जाती है, oxygen जाती है, तो वो लंग्स उसे प्यूरिफाई कर देते हैं, ऑक्सीजनेट कर देते हैं। तो लंग्स से बाद का जो सिस्टम होगा, सर्कुलेशन होगा, वो पूरा ऑक्सीजनेटेड होगा, जो कि मैंने आपको रेड कलर से दिखाया है। तो लंग्स से ब्लड निकल करके पल्मोनरी वेन्स के द्वारा, चार पल्मोनरी वेन्स के द्वारा लेफ्ट एट्रियम में ब्लड जाता है, और लेफ्ट एट्रियम से जाता है left ventricle में। कहां जाता है? left ventricle में, by the bicuspid valve. Bicuspid valve इन दोनों के बीच में लगा हुआ होता है। उसके बाद में जाता है ये aorta में, left ventricle से जाता है aorta में, जो कि ग्रेट ब्लड वेसल कही जाती है, शरीर की सबसे बड़ी आर्टरी कही जाती है, वहां जाता है। aorta से पूरी बॉडी में ये ब्लड circulate हो जाता है, फैल जाता है। ठीक है, इस तरीके से Systemic circulation कंप्लीट होता है। चलिए अब हम बात करेंगे बॉडी का अगला सर्कुलेशन, जिसको हम pulmonary circulation कहते हैं। क्या कहते हैं? Pulmonary circulation. नाम से ही क्लियर हो रहा है, ऐसा सर्कुलेशन जो लंग्स से संबंधित हो, क्योंकि पल्मोन्स को medical में हम लंग्स यानी लंग्स को ही पल्मोन्स कहते हैं। ठीक है, तो in this circulation blood is circulate from heart to lungs and lungs to heart. Blood कहां से आया? हार्ट से आया लंग्स में, और लंग्स से वापस कर दिया गया हार्ट में ऑक्सीजनेट करके। ठीक है, और इसमें ट्रांसपोर्ट होता है deoxygenated blood from heart to lungs. हृदय से deoxygenated ब्लड को लंग्स में भेजा जाता है ऑक्सीजनेट करने के लिए, याद रहेगा। चलिए अब एक फ्लो चार्ट के माध्यम से इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि pulmonary circulation कहाँ से कहाँ तक का होता है। वैसे हम ये Systemic में पढ़ चुके हैं, पर फिर भी एक बार इसे नज़र मारिए, इसको याद रखिए। राइट वेंट्रिकल से सबसे पहले ध्यान रखना, राइट वेंट्रिकल से deoxygenated ब्लड जाता है पल्मोनरी ट्रंक में। कहाँ जाता है? पल्मोनरी ट्रंक में। और पल्मोनरी ट्रंक से जाता है पल्मोनरी आर्टरीज में, और पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड फिर जाता है lungs में, और lungs इसे प्योर कर देते हैं, इसमें oxygen घोल देते हैं, माने ऑक्सीजनेट कर देते हैं। ऑक्सीजनेट हुआ ब्लड फिर पल्मोनरी वेन्स के थ्रू, चार पल्मोनरी वेन्स के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आता है। कहां पता है? लेफ्ट एट्रियम में आ जाता है, और लेफ्ट एट्रियम से फिर left ventricle और फिर उसको aorta के थ्रू हमारी body में circulate कर दिया जाता है। तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड कैसे लेफ्ट एट्रियम में आया, तो ये पूरा जो रास्ता है, ये रास्ता pulmonary circulation कहलाता है। इस पूरे रास्ते को हम pulmonary circulation कहते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much. अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कोई पॉजिटिव या नेगेटिव कोई फीडबैक दें अपना, जिससे हम अपने आप में और सुधार कर सकें, अपनी क्वालिटी में और सुधार कर सकें। Mini Attempt e-Classes को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, जिससे उनको इन लेक्चर्स का फ़ायदा हो सके। Thank you very much.